सुप्रभात बच्चों, मैं अखिलेश शुक्ल हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत करता हूँ। मुझे आशा और विश्वास है कि आप सभी घर में सुरक्षित होंगे। जैसा आप सभी जानते हैं कि विद्यालय द्वारा आपको कई प्रकार की सुविधाएँ प्रदान की जा रही हैं। घर रहकर इन सुविधाओं का लाभ उठाते हुए स्व अध्ययन करिए। इस वीडियो के माध्यम से मैं कक्षा सात की हिंदी पाठ्य पुस्तक गुलमोहर के पाठ्य एक Vardaan नामक कविता को पढ़ाने के लिए उपस्थित हूँ, जिसके कवि श्री रविंद्रनाथ ठाकुर जी हैं। तो सबसे पहले थोड़ा सा मैं कवि कवि से आप सभी को परिचित कराना चाह रहा हूँ, जो इस प्रकार है। रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म 7 मई 1861 को कलकत्ता के प्रसिद्ध जोर सांको भवन में हुआ था। इनके पिता देवेंद्रनाथ ठाकुर ब्रह्म समाज के नेता थे। रविंद्रनाथ टैगोर को प्रकृति से अगाध प्रेम था। एक बंगला कवि, कहानीकार, गीतकार, संगीतकार, नाटककार, निबंधकार और चित्रकार थे। इनका जन्म 7 मई 1861 को कोलकाता के जोड़ासांको ठाकुरवाड़ी में हुआ। इनके पिता का नाम देवेंद्र नाथ ठाकुर और माता का नाम श्रीमती शारदा देवी था। इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा सेंट जेवियर्स स्कूल पुरी की पूरी की थी। टैगोर को बैरिस्टर बनाने की चाहत में इनके पिता ने इनका नाम 1878 में इंग्लैंड के विंजटोन पब्लिक स्कूल में दर्ज कराया, लेकिन बैरिस्टरी में इनकी रुचि न होने के कारण 1880 में बिना डिग्री हासिल किए ही वापस आ गए। इनका विवाह सन अठारह सौ तिरासी ईस्वी में मृणालिनी देवी के साथ हुआ था। रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी पहली कविता महज आठ वर्ष की अवस्था में ही लिखी थी। इन्होंने लगभग 2230 गीतों की रचना की थी। टैगोर जी ने 1901 में पश्चिम बंगाल के ग्रामीण क्षेत्र में शांति निकेतन में एक प्रायोगिक विद्यालय की स्थापना भी की थी। टैगोर जी की रचनाएं गीतांजलि, जिसके लिए इन्हें उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। रविंद्रनाथ ठाकुर 1878 से लेकर 1930 के बीच सात बार इंग्लैंड गए। सन 1915 में अंग्रेजी अंग्रेजों द्वारा टैगोर जी को सर की उपाधि दी गई, लेकिन अप्रैल 1919 में हुई जलियावाल जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने अंग्रेज सरकार द्वारा प्रदान की गई सर की उपाधि त्याग कर दिया।
वे एकमात्र कवि थे जिन्हों, जिनकी दो रचनाएं दो देशों का राष्ट्रगान बनी। भारत का राष्ट्रगान जनगण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत आमार सोनार। उनकी प्रमुख प्रकाशित कृतियों में गीतांजलि, गीताली, गीतमाल्य, शिशु आदि प्रमुख हैं। उन्होंने कुछ पुस्तकों का अंग्रेजी में अनुवाद भी किया था। रविंद्रनाथ ठाकुर ने ही गांधी जी को सबसे पहले महात्मा कहकर पुकारा था। भारत के राष्ट्रगान के रचयिता रविंद्रनाथ ठाकुर जी की मृत्यु 7 अगस्त 1941 को कलकत्ता में हुई थी। Vardaan कविता का पहला पद्यांश इस प्रकार है। आप सभी ध्यानपूर्वक कविता को पढ़िएगा। आप सभी को लगेगा कि इस कविता में कव-, यह कविता कविता कम और व्याख्या ज़्यादा दिखाई देगा, परंतु इसकी गहराइयों को, इनकी भावनाओं को आप समझने की कोशिश करते हुए इनका, इस कविता का अध्ययन करिए। प्रभु विपत्ति से रक्षा करो, यह प्रार्थना लेकर मैं तेरे द्वार नहीं आया। विपत्ति से भयभीत ना होऊं, यही वरदान दें। इस कविता में कवि ने जीवन में कर्मठ बने रहने और विपत्ति में निरंतर संघर्ष करे, करते रहने का संदेश दिया है। इस कविता के माध्यम से कवि ने जीवन में कर्मठ बने रहने और विपत्ति में निरंतर संघर्ष करते रहने का संदेश दिया है। एक बार फिर से पंक्तियों को देखते हैं। प्रभु विपत्ति से रक्षा करो, यह प्रार्थना लेकर मैं तेरे द्वार पर नहीं आया। विपत्ति से भयभीत न होऊं, यह वरदान दें। कवि कहते हैं कि हे ईश्वर, मैं नहीं मांगता हूं कि आप विपत्ति से मुझे बचाएं, मैं विपदा में निर्भीक रहूं, बस इतना ही आशीर्वाद प्रदान कीजिए। अपने दुख से व्यथित चित्त को सांत्वना देने की भी इच्छा नहीं मांगता। दुखों पर विजय पाऊं, यही आशीर्वाद दें, यही प्रार्थना है। आगे कहते हैं कि दुख से व्याकुल हृदय को संभालने की प्रार्थना नहीं कर रहा हूं, मैं तो बस दुखों को जीत लूं, हे प्रभु, इस कामना के लिए प्रार्थना कर रहा हूं। तेरी सहायता मुझे ना मिल सके तो भी यह वर दें कि मैं दीनता स्वीकार करके अवश ना बनूं। आगे कहते हैं, कहते हैं कि हे ईश्वर, जब कोई हमारी मदद करने वाला ना हो, उस समय मैं लाचार या विवश होकर किसी की दीनता स्वीकार ना करूं, बस इतनी ही शक्ति मुझे प्रदान कीजिए।
संसार के अनिष्ट, अनर्थ और छल कपट ही मेरे भाग्य में आए हैं, तो भी मेरा अंतर इन प्रताड़नाओं के प्रभाव से क्षीण ना हुआ। कहते हैं कि संसार की समस्त बुराइयां मुझ में हैं, फिर भी मेरी अंतरात्मा इनके प्रभाव से विचलित ना हो। मुझे बचा लें, यह प्रार्थना लेकर मैं तेरे दर पर नहीं आया, केवल संकट सागर में तैरते रहने की शक्ति मांगता हूँ। आगे कहते हैं कि इन कष्टों से मैं बचाने की प्रार्थना नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने बल, धैर्य और बुद्धि से इन कष्टों को पार कर सकूं, बस मुझ पर इतनी कृपा कीजिए। मेरा भाल हल्का कर दें। यह याचना पूर्ण होने की सांत्वना नहीं चाहता, यह भार वहन करके चलता रहूं। आगे कहते हैं कि मैं नहीं मांगता हूं कि आप मेरे सिर का बोझ घटा दें। हाँ, मैं मांगता हूं तो बस इतना कि मैं अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह सुचारू रूप से कर सकूं। यही प्रार्थना है, सुख भरे क्षणों में नतमस्तक हो तेरे दर्शन कर सकूं। आगे कहते हैं कि हे ईश्वर, मेरी केवल यही इतनी प्रार्थना है कि मैं सुख के दिन में श्रद्धापूर्वक अपना शीश नवाकर आपको नमन कर सकूं, किंतु दुख भरी रातों में जब सारी दुनिया मेरा उपहास करेगी तब मैं शंकित ना हूँ, यही वरदान चाहता हूँ। आगे कहते हैं कि हे प्रभु, और जब यह संसार मुझे दुखी देखकर हंसे, मुझ पर हंसे, अर्थात मुझे रुलाकर हंसे, तो मैं आप पर संदेह ना करूं, बस इतना ही वरदान मैं आपसे चाहता हूं। इस कविता के आधार पर आप लोगों को मैं कुछ प्रश्न दे रहा हूं, जो कि आप एक बार इस कविता को पढ़कर उस प्रश्नों के उत्तर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिएगा। विगत क्लासेस की तरह आप कठिन शब्द को तीन बार लिखेंगे। इसमें जो शब्दार्थ के शब्द दिए गए हैं उन्हीं शब्दों को आप कठिन शब्द के अंतर्गत भी रखिएगा। इन शब्दार्थ को तीन-तीन बार कठिन शब्द के रूप में लिखिएगा और दिए गए शब्दार्थों को आप अपनी पुस्तक से इसके अर्थ देखकर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिएगा। प्रश्नोत्तर के अंतर्गत आप लोगों की पुस्तक में अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय की तरह के प्रश्न दिए गए हैं। इन प्रश्नों में से अति लघुत्तरीय प्रश्नों को आप पढ़ते समय पेंसिल से अपनी बुक पर उसके उत्तर लिखते जाइएगा।